Hello my dear friend, स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में। कल के मार्केट में मैंने आपको बताया था, देखिए निफ्टी में मैंने आपको ये बताया था कि ये लेवल अगर मार्केट आपको ऊपर की तरफ निकालता हुआ दिखाई दे तो आप इसमें बुलिश हो सकते हैं। और आप देख सकते हैं इसके ऊपर कितने अच्छे टारगेट्स मार्केट ने दिए हैं। मार्केट बिल्कुल यहीं से सपोर्ट लेता हुआ ऊपर की तरफ बढ़ा है, तो बहुत ही अच्छे टारगेट्स रहे हैं। कोई एक आधी लाइन ही मैं बताती हूँ प्रिडिक्शन में, क्योंकि उसी के ऊपर बेस्ड होता है पूरा और बिल्कुल सटीक प्रिडिक्शन होता है, इसी वजह से आप इसका फ़ायदा उठाइए। यहाँ पे डायरेक्ट एस एल है नहीं और इस तरह की मूव से यहाँ पे भी मार्केट ने डायरेक्ट एस एल ख़त्म कर दिए हैं। मगर क्या मार्केट का पुश में, पुट में गिरने का अंदेशा नहीं है? नहीं, ऐसा नहीं है। उसका पूरा सिनेरियो मैं आपको बताऊंगी दोनों इंडेक्सेस की मदद से। और बहुत छोटा बिल वीडियो है, कोई ज़्यादा लंबा वीडियो नहीं है। देखिए आपको सिर्फ और सिर्फ ये देखना है कि ये जो लेवल है मार्केट में, ये लेवल है two four four nine seven, two four four nine seven. आपको सिर्फ और सिर्फ ये देखना है मार्केट में कि two four four nine seven ये लेवल मार्केट तोड़ ऊपर की तरफ निकालता है, इसका ब्रेकआउट अगर देता है, इसके ऊपर रहता है, इसके ऊपर चलता है, तो आप ये देखेंगे मार्केट में कि आप बुलिश हो सकते हैं। अगर आपको मार्केट जो है इस लेवल से, जो मैं आपको बता रही हूँ, ये जो लेवल है, देखिए यहाँ पे कितनी बार रेजिस्टेंस ले रहा है चार्ट, बहुत बार रेजिस्टेंस ले रहा है। इस लेवल से आपको मार्केट फिर से ऐसे रिवर्सल लेता हुआ दिखाई देता है तो आप इसमें बेयरिश हो सकते हैं। ओके, और अगर आपको चार्ट ऊपर निकलता हुआ दिखाई देता है तो आप इसमें बुलिश हो सकते हैं। आप इसमें यहाँ तक के टारगेट्स आराम से कैप्चर कर सकते हैं। ये जो लेवल है, ये लेवल है two four six zero one, two four six zero one. और ये सारी चीज़ें जो है मैं आपको स्ट्रैटेजी बेस्ड बता रही हूँ अपने, वो हमें पहले से पहले ही ये बताती है कि क्या होना है, किस तरीके से मार्केट को आगे एनालाइज करना है, कैसे सोचना है, ये सब कुछ स्ट्रैटेजी बेस्ड ही बता रही हूँ। अगर आपको कुछ भी समझ नहीं आ रहा है मार्केट में कल को, आप सिर्फ ये देखें कि ये जो लेवल है two four six zero six, two four six zero six, इस लेवल से अगर मान लीजिए ऐसा हुआ कि ये जो लेवल है इस पे आपको समझ नहीं आया, ओके, मगर ऊपर चला गया चार्ट, तो आपको ये तो पता चला हाँ कॉल साइड का व्यू है। तो बस आप इसमें ये देखें कि इस लेवल से मार्केट क्या करता है, इस लेवल से रिवर्सल लेता है फिर से या फिर ऊपर की तरफ निकलता है। ओके, बस आप इसमें ये देखने की कोशिश करें और कुछ नहीं। और वो कैसे पता चलता है? वो पता चलता है जब कोई इस लेवल पे डोजी बनती है, उसका हाई कट जाता है, या कैंडल कैंडल का हाई काटता है, कोई कैंडल किसी कैंडल का हाई काटता है, तो इन बातों से पता चल जाता है कि हाँ मार्केट ऊपर की तरफ जा रहा है। ओके, मतलब वो रिवर्सल नहीं ले रहा है। और अगर आपको मार्केट जो है ये लेवल अगर नीचे की तरफ काटता हुआ दिखाई दे, ठीक है, और बहुत ज़्यादा कंफर्मेशन अगर चाहिए तो देखिए यहाँ पे, क्योंकि ये डब्लू मिडल का काम कर रहा है इस समय, मैं दोनों लेवल्स आपको वैसे बता देती हूँ।
कि ये लेवल है देखिए two four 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 nine, two four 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 nine, यानी कि चौबीस पाँच सौ ही मान लीजिए आप। अगर चौबीस पाँच सौ मान लीजिए मार्केट आपको नीचे की तरफ काटता हुआ दिखाई देता है तो आप इसमें पुट साइड का व्यू रख सकते हैं। या आपको अगर ये level two four three seven seven, two four three seven seven नीचे की तरफ काटता हुआ दिखाई देता है तो आप इसमें बेयरिश व्यू रख सकते हैं। पहले टारगेट आप इसमें ज़रूर से ज़रूर यहाँ तक के बुक करें two four two nine four, क्योंकि ये कैंडल जो है यहाँ पे आ रही है। ओके, ये रेड वाली candle two four three zero one, two four three zero one तक के टारगेट आप इसमें पहले बुक करने की कोशिश करें। देखिए banknifty का चार्ट है आपके सामने और आपको यहाँ पे फिलहाल जो चार्ट बन रहा है उसमें एक डब्लू पैटर्न आप देख पा रहे होंगे कि मार्केट ने एक डब्लू पैटर्न बना रखा है। ये इसका एक हाईएस्ट लेवल है और फिलहाल चार्ट जो है वो चार्ट इस लेवल के आसपास है। तो आपको इसमें कुछ नहीं सोचना है, आपको चार्ट को निफ्टी की मदद से देखना है। इसमें यहाँ पे डब्लू पैटर्न बना रखा है तो डब्लू की ट्रैपिंग अभी होगी। आपको इसमें ये देखना है केवल कि मार्केट जब इस लेवल पे आता है, ये लेवल है five two five eight four, five two five eight four, okay, ये लेवल जब मार्केट में आता है इस लेवल से मार्केट रिजेक्ट होता है या मार्केट ऊपर की तरफ के टारगेट्स देता है। आपको सिर्फ इसमें ये देखना है। यहाँ से यहाँ तक वैसे अगर मार्केट आएगा तो इसमें ज़रूर से ज़रूर एक करेक्शन आएगा, आपको इसमें पुट साइड के मौके मिलेंगे। एकदम मार्केट इस तरीके से नहीं कर देगा अनलेस एंड अनटिल मार्केट ने यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा कंसोलिडेशन ना कर रखा हो, एस एल ना क्रिएट कर रखे हो, क्योंकि नीचे इसमें कोई एस एल नहीं है। और इसमें भी मैंने ये बताया था कि आपको ये इस लेवल का वो ब्रेकआउट दिखाई दे, ऊपर की तरफ ज़्यादा दिखाई दे, या ये जो रिजेक्शन कैंडल बैठी है इस रिजेक्शन कैंडल के ऊपर आपको मार्केट दिखाई दे, तो आप इस बात में से ये देख सकते हैं कि यहाँ से ही सपोर्ट लेके ऊपर की तरफ अपना काम किया है। ये एक ट्रेंड लाइन बनी हुई है मार्केट में, आप देख सकते हैं ये डब्लू भी है और एक ये ट्रेंड लाइन भी है। तो इसमें आप ये देखने की कोशिश करें कि ये जो कैंडल है, ये जो रिजेक्शन कैंडल यहाँ पे बैठी है, मार्केट इसका ब्रेकआउट या इससे ऊपर निकलता है, यानी अगर इससे ऊपर निकलता है, एक अच्छी बुलिश कैंडल से काटता है, तो आप इसमें बुलिश हो सकते हैं। और अगर पुट साइड का व्यू देखना है तो मैं फिर से ये कहूँगी कि जब मार्केट ये लेवल निकाल दे, ये लेवल है five two zero nine six, जब ये लेवल निकाल दे तब आप इसमें बेयरिश हो सकते हैं। मैंने आपको मुहूर्त ट्रेडिंग पे वारी इंजीनियरिंग बताया था और उसमें बहुत ही बढ़िया पैसा बना है, जिन लोगों ने भी लिया होगा, मैंने खुद भी लिया था, मैंने आपको टेलीग्राम पे पहले ही बताया था कितने नंबर ऑफ शेयर्स कब लिए थे ये भी बताया था। तो इसमें मैं आपको अब बताने जा रही हूँ कि क्या होना चाहिए क्या नहीं होना चाहिए। देखिए इतना ऊपर चार्ट चला गया है कि चार्ट ऊपर एक फ्रेम में आ ही नहीं रहा है। देखिए ये सिर्फ और सिर्फ स्ट्रैटेजी बेस्ड बताया था मैंने, कहीं से कोई कोई चीज़ देख के कुछ नहीं बताया था, पूरे सिम्टम उसके साथ बताया था, प्रोज एंड कॉन्स के साथ कि क्या करना है। ओके, ये कैंडल का लो नहीं काटना चाहिए, ये चीज़ मैंने आपको बताई थी। तो आप देख सकते हैं इस कैंडल का लो नहीं कटा है, एक करेक्शन के बाद मार्केट ऊपर ही ऊपर है।
अब इसमें क्या होना चाहिए, क्या अब इसमें प्रॉफिट जो आज इसमें कंसोलिडेशन हुई है, क्या इसमें प्रॉफिट बुकिंग होनी चाहिए, नीचे गिरना चाहिए, ऊपर जाना चाहिए, आप इसमें अब बेरिश हो सकते हैं, बुलिश हो सकते हैं, क्या व्यू आपको लेना चाहिए या अब नई खरीदारी करनी चाहिए या नहीं, इस बारे में आपको बताने जा रही हूँ। देखिए तीस मिनट का टाइम फ्रेम है ये, और इसमें आपको ये बताने बताना चाहूँगी कि इसने देखिए जो I P O वगैरह लेके बैठे थे या जिनकी बहुत ही इनिशियल बाइंग थी, उन्होंने थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग वगैरह की है इन्होंने, और ये अच्छा चलने वाला स्टॉक है, बढ़िया स्टॉक है। और अगर आपको देखिए यहाँ के ऊपर, यानी कि ये कौन सा लेवल है, ये लेवल है मतलब डे हाई या फिर चार्ट हाई जब ये निकाले, ऑल टाइम हाई निकाले three seven four three, three seven four three, अगर आपको ये निकलता दिखाई दे तो आप इसमें ऑब्वियसली बुलिश हो सकते हैं। देखिए इसमें हो क्या रहा है कि ये जो जोन बना रखा है चार्ट ने, ओके, ये जो जोन बना रखा है इसमें दोनों तरफ इसने नॉन डिसाइसिव कैंडल्स बना रखी हैं। अब कैंडल्स को पढ़ने की कोशिश कीजिए तो ये जो जोन है ये ट्रैपिंग जोन चल रहा है फिलहाल, ये एस एल क्रिएट कर रहा है, आपको ये देखना है बस। ओके, तो जब ये लेवल ये तोड़ दे तब आप इसमें बुलिश हो सकते हैं, और अगर ये लेवल ये तोड़ दे, ठीक है, ये लेवल ये तोड़ दे जो कि है ये तीस मिनट पे ये लेवल है three four one three, three four one three, अगर ये लेवल ये तोड़ दे तो आप अपनी पोजीशन देख सकते हैं। मैंने आपको एक चार्ट का व्यू दिया है, और एक बात और, मैं इसमें कोई रिकमेंडेशन नहीं दे रही हूँ, जो मैं चार्ट पे देख रही हूँ मैं आपको सिर्फ वो बता रही हूँ, तो आप चार्ट को आप चार्ट को एनालाइज कर सकते हैं। ओके, ये चीज़ मैं आपसे कहना चाहूँगी। आप हमारा टेलीग्राम चैनल चेकआउट कर सकते हैं, बहुत अच्छी अच्छी ट्रेड्स हमने उसमें पकड़ी हैं, स्टूडेंट्स के बहुत बड़े बड़े स्क्रीनशॉट उसमें हैं, आके ज़रूर चेकआउट कीजिएगा। तो आशा है आपको अपने सवालों का जवाब मिल गया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। आपने क्या ये स्टॉक लिया था और आपने इसमें क्या बनाया, कृपया मुझे कमेंट में बताइए, मुझे इससे बहुत खुशी मिलेगी। और आज आपका दिन कैसा रहा, bank nifty, निफ्टी, सेंसेक्स, किस में आपने क्या बनाया। अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक और कमेंट ज़रूर कीजिएगा, और पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को कीजिएगा सब्सक्राइब। इसी के साथ आपसे विदा लेती हूँ। Thank you very much.